Hello दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है आपका। तो गर्मियों का सीज़न चल रहा है और हर घरों में अचार बनना स्टार्ट हो गया होगा तो हम आपके लिए अचार का रेसिपी लेके आए हैं। हम आपको प्रोसेस बताएँगे कि कैसे अचार बनता है। एकदम आसान है अचार बनाना। तो फिर देर किस बात की, चलिए हम प्रोसेस को जानते हैं कि किस तरह से अचार बनेगा। दोस्तों, ये जो आम है ये हमारे खुद के बगीचे में का है। तो हम इतने सारे aam ka aachar नहीं बनाएँगे, लगभग दो तीन केजी का ही अचार बनाएँगे। तो चलिए फिर हम इसे अच्छे से धो लेते हैं और फिर इसे काटेंगे अच्छे से छोटे छोटे पीस में। आप अपने हिसाब से छोटे बड़े पीस में काटेंगे। इसे हम ध्यानपूर्वक काटेंगे, हाथ को बचा के अच्छे से, और इसमें का जो बीच में बीज है इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए हम यहाँ पे छोटे छोटे पीस में काट रहे हैं, आप अपने हिसाब से लंबे या फिर छोटे काट सकते हैं। तो हम इसे काट काट के फिर से पानी में डाल देंगे और इसे हम छान के घाम में इसे एक दो दिन तक सुखाएँगे ताकि जो हमारा अचार है वो सालों साल चले, अच्छे से बने। आपको अगर जल्दी हो तो आप इसे पाँच छः घंटा तक सुखा के भी इसमें मसाला वगैरह डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे दो दिन तक अच्छे से सुखाइए, फिर इसका अचार बनाइए।
उसके बाद हम इसमें इतना सारा मटेरियल डालेंगे। हमारा दो केजी आम है, तो चलिए फिर हम आपको बताते हैं कितना कितना चीज़ लगेगा। तो ये देखिए बुका हुआ सरसों है, हम 100 ग्राम लिए हैं। और ये है दो छोटी चम्मच जवाइन मंगरेल, और ये दो बड़ी चम्मच मिर्च पाउडर, और ये है मेथी दो छोटी चम्मच, और ये दो छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, और ये स्वाद अनुसार नमक है, और ये है सरसों का तेल एक डब्बा, इसमें भी 100 ग्राम होगा लगभग। तो ये इतने सारे मटेरियल को हम लोग डाल के उसमें मिक्स करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हम इसमें सारे मटेरियल डाल के अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। इसे हम तीन चार दिन तक धूप में सुखाएँगे। उसके बाद हम एक शीशे वाले बयाम में रख देंगे। उसके बाद हम जब रखेंगे तो फिर हम थोड़ा सा उसमें ऑयल डाल के रखेंगे ताकि हमारा जो अचार है अच्छी तरह से गल जाए। फिर हम इसे बीच-बीच में धूप में रखते रहेंगे ताकि जो हमारा अचार है वो ख़राब ना हो। और फिर हम इसे सालों साल अच्छे से खाएंगे। दोस्तों, इसका जो सुगंध है अभी इतना सुंदर एकदम आ रहा है कि खाने का मन कर रहा है बहुत ज़्यादा। तो अगर ये हमारा रेसिपी आपको पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, और नए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। फिर हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।